नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं live law. Bombay high court की नागपुर बेंच ने sexual harrasment यानी यौन शोषण के मामले में 28 साल के एक शख्स की सजा रद्द की और कहा, बिना किसी गंदी नीयत के नाबालिग लड़की की पीठ और सिर पर केवल हाथ फेरना यौन शोषण नहीं माना जा सकता है। जस्टिस भारती डांगरे की सिंगल बेंच ने मामले की सुनवाई की, दोनों पक्षों की दलीलें सुनी और जस्टिस भारती ने शख्स को आरोपों से रिहा करते हुए कहा कि दोषी का कोई सेक्सुअल इंटेंशन नहीं था और उसके कथन से पता चलता है कि उसने लड़की को एक बच्चे के रूप में देखा था। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। मामला साल 2012 का है। 18 साल का लड़का यानी आरोपी कुछ डॉक्यूमेंट देने के लिए लड़की के घर गया था। उस समय लड़की की उम्र 12 साल थी। लड़की ने लड़के पर शील भंग करने का आरोप लगाया और उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। लड़की के मुताबिक आरोपी ने उसकी पीठ और सिर पर हाथ फेरकर कमेंट किया था कि वह बड़ी हो गई है। इस केस में ट्रायल कोर्ट ने आरोपी को दोषी ठहराते हुए छह महीने जेल की सजा सुनाई थी। आरोपी ने इस आदेश के खिलाफ high court में याचिका दाखिल की थी। जज ने सुनवाई के दौरान कहा, prosecution कोई भी इस तरह के सबूत पेश करने में विफल रहा कि अपीलकर्ता की लड़की की मर्यादा भंग करने की मंशा थी। high court ने यह भी कहा, जब prosecution आरोपी की छेड़छाड़ की नीयत को साबित नहीं कर पाया तो कोर्ट को यह समझ में नहीं आ रहा है कि सेक्शन 354 क्यों लगाया गया है। ट्रायल कोर्ट ने फैसला सुनाने में गलती की। लड़के के कथन से पता चलता है कि उसने लड़की को एक बच्चे के रूप में देखा था, उसका कोई सेक्सुअल इंटेंशन नहीं था। इसके साथ ही high court ने ट्रायल कोर्ट के आदेश को पलटा और आरोपी की सजा रद्द की। इसी तरह के legal अपडेट्स पाने के लिए live law को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। इसके साथ ही कानून से जुड़ी महत्वपूर्ण खबरों को पढ़ने के लिए live law की हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। शुक्रिया।